नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों, आज की जो अपडेट आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूँ या रेलवे अप्रेंटिस की लेकर आया हूँ, इस अप्रेंटिस का बहुत ही बड़ी संख्या में जो है वेट किया जा रहा था। रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि रेलवे ने इस साल लास्ट दो तीन महीने में आप लोगों को बहुत सारे बेनिफिट के नोटिफिकेशन जो है निकाल के दिए हैं और वो रियलिटी है कि वो आगे चल के बेनिफिट आप लोगों को मिलेंगे ही। अब देखो भाई, आप जितने भी आईटीआई वाले बच्चे हैं, मैं समझ सकता हूँ कि वो आगे चल के यही सोच रहे हैं कि हम लोगों को रेलवे में अप्रेंटिस मिल जाए, लेकिन ऐसा संभव नहीं है। रेलवे में अप्रेंटिस के लिए आप लोगों को अच्छी परसेंटेज चाहिए। अगर आप फिटर से हैं, इलेक्ट्रिशियन से हैं, तो इनके लिए तो आप लोगों को 80 से ऊपर की कट ऑफ चाहिए, तब जाके आप लोग जो है इसमें सिलेक्शन पाएंगे। बल्कि हो सकता है कि आपकी कट ऑफ आपको 90 के आसपास भी दिखाई दे, क्योंकि मैंने आपको बता ही दिया, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर फॉर्म फिल होंगे और सिर्फ आईटीआई की वेटेज आपकी नहीं ली जाती। यहाँ पर आपको टेंथ के बेस पे मेरिट बना के दी जाएगी। बाकी के मैं जो आपको क्राइटेरिया नीचे देता हूँ। और हाँ, पचास परसेंट मिनिमम आपके मार्क्स टेंथ में होने चाहिए, तभी आप लोग अप्लाई कर पाएंगे, अदरवाइज आप लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे। मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ, ऑफिशियल साइट पर भी आपको लेकर जाऊँगा। बाकी रेलवे के अप्रेंटिस से रिलेटेड या किसी और अप्रेंटिस से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है, करियर गाइडेंस चाहिए, तो हमारी एक मेंबरशिप चल रही है, इकतीस तारीख तक आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कीजिए, पहले नंबर पे है। इसकी हम लोग बात करते हैं तो ये जो अप्रेंटिस निकली है ये Banaras rail engine B L W के नाम से इसे जाना जाता है। पहले इसे डी एल डब्ल्यू के नाम से जाना जाता था, लेकिन बाद में कुछ चेंजेस हुए और इसे बनारस रेल इंजन कारखाना के नाम से जाना जाने लगा। यहाँ पर I T I, non I T I को हायर किया जाता है और यहाँ पर आप लोगों को मल्टीपल ट्रेड देखने को मिल जाएगी इस बार। तो बच्चे वेट कर रहे थे, उनको मौका मिला, अब अप्लाई करेंगे। तो जितने भी बच्चे हैं जिनकी परसेंटेज अच्छी है और अप्रेंटिस करना चाहते हैं, I would आप लोगों को सजेस्ट कि आप लोग जो है रेलवे से अप्रेंटिस करें, क्योंकि आगे चल के आप लोगों को बेनिफिट उसका ज़रूर मिलेगा। और अन्य विभाग में भी फ़ायदा उठा सकते हैं अगर वहाँ पे अप्रेंटिस के बेस पे आपको हायर किया जाता है तो। Fitter, carpenter, painter general, machinist, welder, electrician, total post आप लोग तीन सौ देख सकते हैं और बाकी आप लोग योग देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो है नॉन आईटीआई की जो रिक्तियाँ हैं उसमें आप लोगों को यहाँ पर fitter, carpenter, painter general, non ITI का मतलब है कि यहाँ पर आप लोगों को टेंथ बेस पे मौका मिल रहा है अप्लाई करने का। बाकी ट्रेड्स आप लोग देख सकते हैं कौन कौन सी है। इसके अलावा यहाँ पर आप लोगों को और भी क्राइटेरियाज दे रखे हैं। अगर मैं आगे आप लोगों से बात करूँ तो यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता, अगर आप नॉन आईटीआई के बेस पे अप्लाई करेंगे तो आपको टेंथ या ट्वेल्थ के बेस पे अप्लाई करने का मौका मिलेगा। ठीक है, टेंथ के भी बेस पे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम पचास परसेंट मार्क्स आपके जो किसी में क्राइटेरिया होना चाहिए। लेकिन ये मत समझना कि पचास पे सिलेक्शन होगा, ये पॉसिबल नहीं है। उसके बाद ये जो क्वालिफिकेशन है छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस के बेस पे इन्होंने बोली है दोनों के लिए। आईटीआई के लिए आपको आईटीआई पास होना है और टेंथ पास होना है, तब जाके आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। आगे आप लोगों के लिए बातें करते हैं ठीक है, ताकि आप लोगों को अच्छे तरीके से और चीज़ें समझ आए। और अगर आप यह सोच रहे हैं कि आपकी क्वालिफिकेशन बहुत ज़्यादा हम अप्लाई करेंगे हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो भैया इन्होंने साफ साफ यहाँ पे मना कर दिया कि हम ज़्यादा क्वालिफिकेशन को अलग से वेटेज नहीं देंगे। S C V T, N C V T दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ये एक अच्छा मौका है। और एक और चीज़, जो बच्चे यहाँ पर जनरल है, ओ बी सी है, उनको सौ रुपये देने हैं, एस सी एस टी को किसी प्रकार का पैसा नहीं देना है। ये डिटेल आपको नीचे मिले, मिलेगी। क्वालिफिकेशन छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस से पहले पहले आप लोगों की कंप्लीट होने चाहिए, यही क्राइटेरिया दे रखा है। चाहे आप नॉन आई टी के बेस पे अप्लाई करें, चाहे आई टी के बेस पे अप्लाई करें, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से कि आप जो है यहाँ पर उसी क्वालिफिकेशन के बेस पे अप्लाई करें जिसमें आप लोगों के मार्क्स का क्राइटेरिया अच्छा है। आगे हम लोग बात करते हैं नॉन आई टी आई की। तो यहाँ पर अगर आप नॉन आई टी से अप्लाई करते हैं तो पंद्रह से बाईस साल का एज का क्राइटेरिया है। उसके बाद आई टी आई में अगर आप यहाँ पर वेल्डर से हैं, कारपेंटर ट्रेड से हैं, तो आपको पंद्रह से चौबीस साल का क्राइटेरिया मिल जाएगा। Welder ट्रेड, कारपेंटर ट्रेड के जो अभ्यर्थी हैं, इनके लिए पंद्रह से बाईस साल का क्राइटेरिया है। मैंने कुछ गलत बोला तो मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। जितनी भी ट्रेड है उसमें वेल्डर और कारपेंटर को छोड़ के पंद्रह से चौबीस साल का क्राइटेरिया है। वेल्डर और कारपेंटर की जो ट्रेड है इनके लिए पंद्रह से बाईस साल का criteria. I hope concept clear हो गया होगा। अगर मैंने कुछ गलत बोला तो मैंने दोबारा उसे रिपीट करके ठीक कर दिया। बाकी जो S C S T O B C वाले हैं उनको जो रिलैक्सेशन मिलता है वो आप लोगों को मिलेगा। अगर मैं सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूं तो यहाँ पर टेंथ के बेस पे ये लोग बोल रहे हैं कि आपकी टेंथ के बेस पे मेरिट बनेगी और आई टी आई का किसी प्रकार का वेटेज नहीं दिया जाएगा आप लोगों को। तो ऐसा क्यों बोला है, ये रीज़न तो बाद में पता चलेगा जब इसकी बच्चे जो है अपील करेंगे। बाकी D L W R T I के रिप्लाई दे देता है, पहले भी कट ऑफ के रिप्लाई दिए हैं। और अगर आप चाहते हैं कि कट ऑफ आपको मैं बताऊं इस विभाग की कितनी जाती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, या फिर डिस्क्रिप्शन से आप लोग मेंबरशिप ले लेना, मैं वहाँ पे शेयर कर दूंगा आप लोगों के साथ। बाकी S C V T, N C V T दोनों अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया सौ रुपये फीस है जो बच्चे यहाँ पर जो है अप्लाई करना चाहते हैं। और यहाँ पर जो है और भी क्राइटेरिया आप लोगों को दिख जाएगा। और यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट के लिए भी किसी प्रकार का पैसा नहीं है, ये अच्छी बात है। ऑनलाइन आवेदन छब्बीस चार दो हज़ार बाईस तक आप लोगों को शाम पाँच पाँच बजने में पंद्रह मिनट से पहले पहले कर देने हैं। बाकी ये Official Website है, अभी मैं आपको लेकर चलता हूँ, आप लोग परेशान मत होइए। इंग्लिश में नोटिफिकेशन देखना है तो ये आप देख सकते हैं। मैं आपको दोनों चीज़ें बता देता हूँ। तो ये इनकी वेबसाइट है, यहाँ पर तो आप लोगों को ये देखने को मिल जाएगा इनका फॉर्म। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूसरे नंबर पे दूंगा। पहले नंबर पे मेंबरशिप का लिंक है, अभी 49 की है, ये इकतीस तारीख के बाद आपको वो 99 में देखने को मिलेगी, तो उसे भी ज्वाइन कर लेना। इसके बाद आप लोगों को अगर मैं नोटिफिकेशन की बात करूं तो नोटिफिकेशन जो है आप लोगों को इसी साइट पे, यहाँ की साइट पे दिख जाएगा। न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट में आप लोगों को नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, आप लोग उसे यहाँ से ईजिली डाउनलोड कर पाएंगे। पहले नंबर पे नोटिस आपको मिल जाएगा। बाकी फॉर्म का लिंक मैंने आपको बता ही दिया है। इसके अलावा कोई और समस्या है तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। और अगर आपको लगता है कि आपकी गंभीर समस्या है, हमें बहुत सारे डाउट्स क्लियर करने हैं, तो भैया मेंबरशिप पहले नंबर पे वो ज्वाइन कर लो।
किसी प्रकार की परेशानी आप लोगों को नहीं होने दूंगा। जैसी मेंबरशिप ज्वाइन करोगे एक नंबर आप लोगों को मिलेगा, उस पर आप मुझे व्हाट्सअप पे हाई कर देना बस, और आपको कुछ नहीं करना। आगे का जो भी आपका दिक्कत होगा वो हम पूरी कोशिश करेंगे रिजॉल्व करने की, अंटिल आप लोग सक्सेस नहीं हो जाते हैं। धन्यवाद।